Welcome to my SPD Online Study दोस्तों। देखिए इस वीडियो में हम मोशन इन स्ट्रेट लाइन के क्वेश्चन के बारे में बात करेंगे। अब आपका जो इलेवेंथ और ट्वेल्थ का सभी चैप्टर का Topic wise question, हर चैप्टर का जितने भी क्वेश्चन मैक्सिमम से मैक्सिमम क्वेश्चन आपके कराए जाएँगे, जिससे आपके एग्जाम में कहीं से भी आए तो आपसे छूटे नहीं। देखिए आपके Mock test भी आते रहेंगे और English ka mock test जो है और सिनोनिम्स, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन सारे आएँगे। सो, अगर इस चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और bell icon press कीजिए, जिससे कि हम अगला वीडियो अपलोड करें तो सबसे पहले आपके पास पहुंचे। देखिए यहाँ पे आपको सारे क्वेश्चन न्यू दिखेंगे, Physics से सारे जितने क्वेश्चन होंगे सारे अलग-अलग शायद ही आपको कहीं देखने को मिले, मिले होंगे। तो देखिए सब हम लोग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन, एक पिंड, एक पिंड निरंतर वेग के साथ एक सीधी रेखा पथ के साथ घूम रहा है। कुछ ही समय में इसके द्वारा तय की गई दूरी एस और इसका विस्थापन डी है, तो इसमें से बताना है सही रिलेशन कौन सा है। A body is moving along a straight line path with constant velocity. At an instant of time the distance traveled by it is s and its displacement is d. Then इसमें बताना है इसमें से कौन सा रिलेशन सही है। देखिए बोल रहे हैं कि एक बॉडी है जो स्ट्रेट लाइन में कांस्टेंट वेग वेलोसिटी के साथ मूव कर रहा है, तो स्ट्रेट लाइन में अगर, अगर स्ट्रेट लाइन में मूव कर रहा हो यानी कांस्टेंट वेलोसिटी से चल रहा हो तो उसका डिस्प्लेसमेंट और डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट दोनों बराबर होते हैं। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा सी। अगर स्ट्रेट लाइन में अगर कोई भी ऑब्जेक्ट या कोई भी पिंड कोई भी वस्तु अगर स्ट्रेट लाइन में कांस्टेंट वेलोसिटी के साथ मूव कर रहा हो तो उसका डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट सेम होता है। सो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, एक कण का स्थान बदल गया, एक कण का स्थान बदल गया, विस्थापन और कण द्वारा तय की गई दूरी के बारे में अब हम क्या कह सकते हैं। The location of a particle has changed. What can we say about the displacement and the distance covered by the particles? Neither can be zero, one may be zero, both may be zero, is one is neg-, positive, other is negative. देखिए जब कोई भी कण का जब लोकेशन यानी स्थान बदल गया तो उसका ना, कुछ तो कुछ, कुछ ना कुछ विस्थापन होगा और कुछ ना कुछ दूरी होगा। सो इसका जो आंसर होगा उसका होगा ए, ना तो शून्य हो सकता है, यानी ना ही इसका विस्थापन शून्य होगा और ना ही इसका दूरी शून्य होगा। कोई भी वस्तु का या कोई भी पिंड का जब उसका लोकेशन चेंज होगा तो उसका कुछ ना कुछ विस्थापन आता है और दूरी भी आता है। सो इसका आंसर होगा ए, न तो शून्य, न तो शून्य हो सकता है, यानी शून्य नहीं हो सकता है, neither can be zero. Next question हम लोग देखते हैं, किसी निकाय का विस्थापन शून्य है, किसी निकाय का विस्थापन शून्य है, तय की गई दूरी, किसी निकाय का विस्थापन शून्य है, तय की गई दूरी शून्य है, शून्य नहीं है, शून्य हो सकता है या नहीं भी हो सकता है, या त्वरण पर निर्भर करता है। बोला the displacement, the displacement of a body is zero, the distance covered is zero, is not zero, may और may not be zero, depends upon acceleration. तो इसका जो आंसर होगा वो सी होगा। देखिए यहाँ पर मे और मे not be zero, किसी भी, किसी निकाय का विस्थापन शून्य है तो उसकी तय की गई दूरी शून्य हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। तो answer C will be right. Next हम लोग फोर नंबर क्वेश्चन देखिए। देखिए फोर नंबर क्वेश्चन का सिर्फ इंग्लिश में ही टाइपिंग हुआ है। In one second particles goes from A to B, A to point B moving in a semi circles of radius one metre, the magnitude of the average velocity is. देखिए फिगर में दिया गया है एक सेमी सर्कल, सेमी सर्कल है, एक पॉइंट ए से बी एक कोई पार्टिकल्स है जो ए से बी तक जाता है, तो the magnitude of average velocity, तो एवरेज वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड फाइंड करना है। तो देखिए यहाँ पे इसका एवरेज वेलोसिटी बराबर होता है क्या, डिस्प्लेसमेंट बटा time. Average velocity equal to displacement बटा टाइम, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। तो देखिए यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट हम लोग का ये कितना है, इसका जो रेडियस है semi circle of radius one metre, यहाँ से यहाँ तक वन मीटर है, तो यहाँ से यहाँ तक one metre, one metre, two metre, इसका डिस्प्लेसमेंट टू मीटर हो गया। और जो इसका टाइम है यानी वन सेकेंड में फाइंड करना है, तो इसका वन सेकेंड नीचे हो गया डिस्प्लेसमेंट बटा टाइम, तो इसका टू मीटर प्रति सेकेंड इसका डिस्प्लेस, अ, वेलोसिटी हो गया, एवरेज वेलोसिटी। सो आंसर आपका बी will be right. देख लीजिए आप लोग, अ, जो सेमी सर्कल है उसका रेडियस वन दिया है, तो इसका डिस्प्लेसमेंट तो सीधी स्ट्रेट लाइन में होता है। इसका डिस्प्लेसमेंट जो होता है किसी भी, अगर कोई भी ऑब्जेक्ट किधर से भी घूम जाए उसका जो डिस्प्लेसमेंट होता है वो सीधे सीधी रेखा में डिस्टेंस में नापा जाता है। तो इसका डिस्प्लेसमेंट टू मीटर हो गया और टाइम दिया है वन, वन सेकेंड, तो इसका आंसर हो गया एवरेज वेलोसिटी का दो सेकेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, चलती वस्तु के लिए दूरी के विस्थापन का संख्यात्मक अनुपात। देखिए the numerical ratio of displace, displacement to distance for a moving object is, यानी डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट और डिस्टेंस का जो रेशियो होगा वो क्या होगा, ऑलवेज लेस देन वन, एक से कम होगा, ऑलवेज इक्वल टू वन, एक के बराबर होगा, या ऑलवेज मोर देन वन, हमेशा एक से ज़्यादा होगा, या इक्वल टू और लेस देन वन, यानी एक से कम या एक के बराबर होगा। तो इसका जो आंसर होगा वो आपका डी होगा, आपका जो आंसर होगा, क्योंकि डिस्प्लेसमेंट बट डिस्प्लेसमेंट जो होता है वो डिस्टेंस से छोटा होता है या उसके बराबर होता है। सो, इसका आंसर तो डिस्प्लेसमेंट बटा distance less than equal to one equal to one और लेस देन वन। सो इसका आंसर जो होगा वो होगा आपका डी होगा। So answer D will be right. Next question हम लोग देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा शून्य हो सकता है जब कोई कण समय के लिए गति में हो? Which of the following can be zero when a particle is motion for some time. निम्नलिखित में से कौन सा शून्य हो सकता है जब कोई कण कुछ समय के लिए गति में हो? तो जब कोई कण गति में है तो इसका जो क्या इसमें से शून्य हो सकता है? इसका हो सकता है विस्थापन, displacement. So answer B will be right. निम्नलिखित में से कौन सा शून्य हो सकता है जब कोई कोई कण कुछ समय के लिए गति में हो? तो इसका हो जाएगा विस्थापन। नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन देखते हैं, सेवन नंबर क्वेश्चन। यदि किसी कण से यदि किसी कण से दूरी शून्य है, यदि किसी कण से गलत, if distance covered by a particle is zero, what can you say about its displacement? If distance covered by a particle is zero, what can you say about its displacement? तो इसका देखिए बोल रहा है कि अगर किसी पार्टिकल का डिस्टेंस यानी दूरी शून्य है, दूरी इसका शून्य है, तो what what can you say about it displacement? तो उसके विस्थापन में क्या कहा जा सकता है? It may or may not be zero, it can not be zero, it is negative या it must be zero. इसका जो आंसर होगा इसे डी होगा, it must be zero. इसलिए होगा क्योंकि अगर कोई कण या पार्टिकल्स उसका दूरी यानी डिस्टेंस उसका जीरो है, यानी वो रेस्ट में है, जब वो रेस्ट में है तो उसका डिस्प्लेसमेंट भी जीरो होगा। जब रेस्ट में है तो वो कुछ दूरी तय नहीं किया, ना दूरी तय नहीं किया, इसलिए इसका दूरी जीरो है, और जब दूरी इसका जीरो है तो डिस्प्लेसमेंट भी जीरो है क्योंकि यह रेस्ट में है। अगर मोशन में रहता है तो इसका डिस्प्लेसमेंट जीरो नहीं होता, लेकिन यह रेस्ट में है इसलिए इसका दूरी भी जीरो है और डिस्प्लेसमेंट भी जीरो है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक विमीय गति है? वन डायमेंशनल मोशन, सांप की गति, वायु में उपस्थित कण की गति, सैटेलाइट की गति या ट्रेन का गति जो एक सीधी ट्रैक पर चल रहा है। तो ये इसका आंसर बहुत आसान है, इसका आंसर होगा डी। देखिए अब यहाँ पे सारे आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही कराए जाएंगे, इस तरह के क्वेश्चन आप कहीं देखने को भी आपको नहीं मिले होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं नाइन नंबर, एक पिंड ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर 100 मीटर प्रति सेकंड के वेग से फेंका जाता है, यह कितने समय में वा-, वापस लौट आएगा? एक पिंड, a body is thrown vertically upwards at a velocity of 100 metre प्रति second, in what will will in what time will it return? तो देखिए इसका सबसे पहले हम लोग देखेंगे टी बराबर होता है इसका फॉर्मूला टी बराबर two u sine theta upon g. देखिए यहाँ पे थीटा का मान 90 ऊर्ध्वाधर फेंका गया है तो थीटा का मान 90 हो गया और टू यू का मान दिया 100 और जी का मान हम लोग 10 ले लेंगे तो वन जीरो से वन जीरो काट देंगे तो टेन टू जा ट्वेंटी यानी बीस सेकेंड इसका जो टाइम आएगा वो बीस सेकेंड। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका, इसका आंसर आपका होगा D, D will be right. अगर सिर्फ ऊपर जाने का पूछता तो you sine theta बटा जी, लेकिन ऊपर से उप, एक पिंड को ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर 100 मीटर प्रति सेकंड फेंका जाता है तो यह कितने समय वापस लौट आएगा, यानी ऊपर जाने का और नीचे आने का टाइम पूछ रहा है तो two u sine theta upon g हो जाएगा। अगर सिर्फ ऊपर जाने का टाइम पूछता है तो u sine theta upon g हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, मुक्त रूप से गिरते पिंड द्वारा प्रथम तथा द्वितीय तथा तृतीय प्रथम द्वितीय तथा तृतीय सेकंड में तय की गई दूरी का अनुपात क्या होगा? What will be the ratio of distance covered by the falling object in the first second and third second, first second and third second. तो इसका जो आंसर होगा, देखिए इसका फॉर्मूला होता है एस बराबर u plus half two n minus one, two n minus one होगा तो प्रथम सेकेंड में अगर हम लोग लेंगे, यहाँ पर एन का मान जब वन रखेंगे तो प्रथम सेकेंड में तो two n minus one, two into one minus one करेंगे तो टू में से गया वन, सेकेंड, सेकेंड टाइम में देखेंगे तो टू टू जब फोर माइनस वन थ्री, और थर्ड में देखेंगे तो थ्री टू जब सिक्स में से हो गया तो फाइव, तो इसका आंसर होगा वन थ्री फाइव। डायरेक्ट फार्मूला पे इसका मान पुट करेंगे, प्रथम में जब पुट करेंगे तो इसका वन निकलेगा, सेकंड पुट करेंगे तो इसका थ्री निकलेगा, और जब थर्ड पुट करेंगे तो इसका फाइव निकलेगा। So answer D B will be right. Next question देखते हैं, किसी निकाय द्वारा तय की गई दूरी सीधी, सीधे, सीधे लिए गए समय के समानुपाती है, यानी बोल रहा है the distance travel by a body is directly proportional to the time taken its speed. तो इसकी गति होगी क्या होगी, बढ़ जाती है, घट जाती है, शून्य हो जाती है, स्थिर हो जाती है। देखिए बोल रहा है कि इसके जो तय की गई दूरी है यानी डिस्टेंस है डी, वो डायरेक्ट प्रोपोर्शनल है टी के, तो d by t equal to one हो गया, d by t equal to one हो गया तो इसकी गति हो गई, हम लोग को पता है speed equal to distance upon time, तो डिस्टेंस अपॉन टाइम ये बराबर वन, ये तो कांस्टेंट हो गया, इसलिए इसका स्पीड भी कांस्टेंट हो जाएगा। डी बाई टी की जगह अगर हम वन रख देंगे तो इसका स्पीड भी होगा वो कांस्टेंट होगा। So answer D will be right, क्योंकि बोल रहा है किसी निकाय द्वारा तय की गई दूरी सीधी सीधे लिए गए समय के समानुपाती, यानी, यानी दूरी जो डी है वो डायरेक्ट टी के प्रोपोर्शनल है, तो डी के जब टी प्रोपोर्शनल है जब तो डी बाई टी जब इधर लाएंगे तो यहाँ पे कांस्टेंट होगा, तो कांस्टेंट होगा तो speed equal to distance upon time होता है, तो speed equal to d by t के जगह वन रखेंगे तो ये तो कांस्टेंट है, so answer D will be right, यानी इसकी गति कांस्टेंट रहेगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, समान वेग, समान वेग, ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन देखें, समान वेग के साथ गति के लिए वेग समय ग्राफ का ढलान होगा। समान वेग यानी समान वेग, the slope of velocity time graph of motion with uniform velocity is equal to final, final velocity A या बी, सॉरी यहाँ पे ए बी सी, सी है जीरो, बी है initial velocity, none of these. इसका the slope of velocity time graph of for motion with uniform velocity is equal to zero होगा। इसलिए जीरो होगा क्योंकि देखिए यहाँ पे यूनिफॉर्म वेलोसिटी बोल रहा है, यहाँ पे ये हो गया आपका टी, ये हो गया टी और ये हो गया भी, और यूनिफॉर्म वेलोसिटी पर यानी, यानी एक समान वेग से यहाँ पे चल रहा है, तो यहाँ पे थीटा, थीटा का जो मान है वो टेन, थीटा का जो मान है वो जीरो डिग्री है, तो टेन जीरो कॉमा जीरो होगा, इसलिए यहाँ पे जो इसका स्लोप होगा वो होगा जीरो। सो आपका जो आंसर होगा वो सी होगा, यहाँ पे बी होना चाहिए लेकिन यहाँ पे सी हो गया, यहाँ पे बी हो गया, इससे कोई बात नहीं, इसका आंसर होगा सी। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं किसी शरीर के औसत वेग और औसत गति के संख्यात्मक मानों का अनुपात। किसी शरीर, किसी पिंड, the ratio of the numerical value of the average velocity and average speed of a body is, the ratio of the numerical value of the average velocity and average speed of a body is. किसी पिंड के औसत वेग और औसत गति के संख्यात्मक मानों का अनुपात होता है, एक होगा या इकाई होगा, इकाई या उससे कम होगा, इकाई या अधिक होगा, या इकाई से इक, या इकाई से कम होगा। तो आपका जो आंसर होगा वो होगा बी, इकाई या उससे कम होगा, क्योंकि औसत वेग जो होता है average velocity but is less than equal to average speed, औसत गति। So average speed, average velocity upon average speed is less than equal to one, एक इकाई हो या उससे कम होगा। So answer B will be right. Next number question हम लोग देखेंगे, the ratio sorry किसी भी समय स्थिति समय ग्राफ पर खींची गई स्पर्श रेखा ढलान तात्कालिक। The slope of the the slope of the tangent drawn on position time graph at any instant in equal to the instantaneous. किसी भी समय स्थिति समय ग्राफ पर खींची गई स्पर्श रेखा की ढलान तात्कालिक त्वरण, बल, वेग या गति के बराबर है। त्वरण के बराबर होगा या बल के बराबर होगा या वेग के बराबर होगा या गति के बराबर होगा। सो इसका आंसर होगा आपका फोर्टीन का सी होगा, वेग के। किसी भी समय स्थिति ग्राफ समय स्थिति, किसी भी समय स्थिति समय ग्राफ पर खींची गई स्पर्श रेखा की ढलान यानी टेन थीटा बराबर एस बाई टी, तो एस बाई टी हो गया वेग, दूरी बटा समय यानी वेग हो गया, तो इसका answer C will be right. Next हम लोग क्वेश्चन देखेंगे, दो कण ए और बी, देखिए यहाँ पर ए और बी, दो कण ए और बी के विस्थापन समय रेखा कण सीधी रेखाएँ हैं जो समय अक्ष जो समय अक्ष के साथ क्रमशः 30 डिग्री और 60 डिग्री के कोण बनाते हैं। यदि ए का वेग वी ए और बी का वेग वी बी है तो वी ए बटा बी बी का मान क्या होगा। देखिए यहाँ पर the dis the displacement time graph of two particles A and B are straight lines making angles of 30 degree and 60 degree respectively with the time axis. If the velocity of A is VA and, and that of B is VB, the value of VA बटा VB। तो देखिए यहाँ पे हम लोग VA निकालेंगे तो VA बराबर हो जाएगा tan 30 डिग्री और VB निकालेंगे तो tan 60 डिग्री। तो tan 30 का मान आपको पता है, VA बटा VB निकालना है, VA बटा VB हम लोग को निकालना है। तो tan 30 का मान होता है वन बटा रूट थ्री और tan 60 का मान होता है रूट थ्री, तो इसका जो अनुपात आएगा वन बाई थ्री आएगा, वन बाई रूट थ्री और नीचे रूट थ्री है तो दोनों वन बटा रूट थ्री और रूट थ्री में इंटू कर देंगे तो इसका आंसर हो जाएगा D. So answer D will be right. इसका हम लोग स्लोप निकाल देना है, स्लोप निकालने के बाद उसका रेशियो निकाल देना है, तो रेशियो निकालने पर उसका आंसर आएगा आपका डी। वी ए बराबर टेन थर्टी निकालेंगे पहले और वी बी निका वी बी वी बी बराबर निकालेंगे टेन सिक्सटी, क्योंकि स्लोप निकालेंगे, यहाँ पर ग्राफ के बारे में बात बोल रहा है तो स्लोप निकाल कर इसका आंसर हम लोग फाइंड कर लेंगे, तो इसका आंसर जो होगा वो डी होगा। नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन देखेंगे, एक समान गति में किसी वस्तु के वेग के परिवर्तन की दर क्या है। एक समान गति में what is the rate of change of velocity of an object in uniform motion. एक समान गति में किसी वस्तु किसी वस्तु के वेग के परिवर्तन की दर क्या है। हमेशा शून्य के बराबर है, हमेशा एक से कम है, हमेशा एक से अधिक है, या एक से कम या एक के बराबर है। ऑलवेज इक्वल टू ज़ीरो, यानी what is the rate change velocity of an object in uniform motion. तो इसका आंसर होगा A, always equal to zero, हमेशा शून्य के बराबर। नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन देखते हैं, सेवेंटी नंबर क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से गलत कथन को फाइंड करना है। एक सीधी रेखा के साथ, एक सीधी रेखा के साथ किसी वस्तु की गति एक आयताकार गति है। बी देखेंगे सामान्य रूप से गति वेग के परिमाण से कम होती है। सी देखेंगे विस्थापन समय ग्राफ ढलान पिंड का वेग देता है। या डी नंबर होगा वेग समय ग्राफ के अंतर्गत क्षेत्र पिंड का विस्थापन देता है। तो आपका जो आपका जो जो आंसर आपका होगा वो बी बी राइट रॉन्ग होगा। निम्नलिखित में से गलत कथन को चुनिए। एक सीधी रेखा के साथ किसी वस्तु की गति एक आयताकार गति है, ये सही है। विस्थापन समय ग्राफ ढलान पिंड का वेग देता है, ये भी सही है। वेग समय ग्राफ के अंतर्गत क्षेत्र पिंड का विस्थापन देता है, ये भी सही है। लेकिन जो बी नंबर है सामान्य रूप से गति वेग के परिमाण से कम होती है, ये गलत है। सो आंसर आपका B will be right. Eighteen number, अब हम लोग एटीन नंबर क्वेश्चन देखेंगे। एक एथलीट फोर्टी सेकेंड में, एक एथलीट है जो चालीस सेकेंड में त्रिज्या आर के एक, एक सर्कुलर ट्रैक पर एक चक्कर पूरा करता है, तो तीन मिनट ट्वेंटी सेकेंड के अंत में उसका विस्थापन क्या होगा। An athlete completes one round of a circular track of radius r in 14 seconds. What will be his displacement at the end of 3 minute 20 seconds? देखिए सबसे पहले हम लोग 3 मिनट और 20 सेकेंड को 3 मिनट को सेकेंड में चेंज करेंगे। 3 मिनट यानी एक मिनट में 60 सेकेंड होता है, तो सिक्स थ्री या एट्टी, एटी टू सिक्सटी, सिक्सटी थ्री या एटीन, यानी यहाँ पे 200 सेकेंड होगा। यानी 200 सेकेंड एक सेकेंड में, यानी बोल रहा है कि 40 सेकेंड में एक राउंड मारता है तो 200 सेकेंड में कितना मारेगा, 5 राउंड। 40 से हम लोग डिवाइड दे देंगे तो चार पच्चीस बीस, यानी 5 राउंड। तो 5 राउंड मारता है तो इसका डिस्प्लेसमेंट क्या होगा, यानी 200 सेकेंड में इसका डिस्प्लेसमेंट क्या होगा। तो देखिए यहाँ पे ये सर्कुलर ट्रैक है, मान लीजिए इसका रेडियस है आर, ये भी आर है, ये भी आर। मान लीजिए यहाँ से ये, मान लीजिए यहाँ से एथलीट यहाँ से स्टार्ट करता है दौड़ना, तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर जाते जाते इसका डिस्प्लेसमेंट हो गया टू are, फिर यहाँ से यहाँ तक आया तो इसका डिस्प्लेसमेंट हो गया जीरो, फिर यहाँ से यहाँ गया तो इसका डिस्प्लेसमेंट टू are हो गया, फिर यहाँ से यहाँ पे आया वापस आया तो डिस्प्लेसमेंट जीरो। सो इसका डिस्प्लेसमेंट बार बार जीरो हो रहा है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका zero. So answer A will be right, क्योंकि यहाँ से यहाँ पर देखिए यहाँ से यहाँ तक तो इसका डिस्प्लेसमेंट टू are, यहाँ से यहाँ जा रहा है इसका डिस्प्लेसमेंट टू are, लेकिन फिर यहाँ से वहाँ वापस आ रहा है तो इसका डिस्प्लेसमेंट हो गया है शून्य। तो इसका जो आंसर होगा ये होगा ए। इसे आप आराम से देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नाइनटीन नंबर क्वेश्चन बता पूछ रहा है, Which of the following graph can not possibly represent one dimensional motion of a particle? निम्नलिखित में से कौन सा ग्राफ संभवतः एक कण के आयामी गति का प्रतिनिधित्व नहीं कर सकता? तो वन डायमेंशनल मोशन को मतलब फॉलो नहीं कर रहा है, इसमें बताना है। तो इसका, इसका सारा जो है ए बी सी डी, ये ए बी सी तीनों वन डायमेंशनल को फॉलो नहीं कर रहा है। देखिए यहाँ पे कोई टू डी है तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे सर्कुलर मोशन कर रहा है, ये भी सर्कुलर मोशन, यानी वन स्ट्रेट लाइन में मोशन नहीं है। अगर स्ट्रेट लाइन में मोशन रहता है तभी को, तभी उसको बोलते हैं वन डायमेंशनल। अगर स्ट्रेट लाइन में नहीं है तो ये वन डायमेंशनल नहीं है। So answer D will be right. Next question हम लोग देखते हैं, समरूप गति वाले निकाय के निकाय के सीधी, सीधी रेखा में दूरी निर्धारित करने के लिए सही समीकरण चुनें। Choose the correct, choose the correct equation to determine distance in a straight line for a body with uniform motion. तो ये तो इसका आसान है, जो इसका फार्मूला एस बराबर U T plus half A T square जो फार्मूला था उसी के बारे में पूछ रहा है। So answer C will be right. देखिए यहाँ पे आपको ट्वेंटी का ट्वेंटी क्वेश्चन एक्सप्लेन कर कर बताया गया है, जिसमें लगा कि एक्सप्लेन करना चाहिए उसको एक्सप्लेन किया गया है। बाकी सारे क्वेश्चन आपके इसी तरह के क्वेश्चन को थोड़ा घुमा दिया जाता है और आपके एग्जाम में पूछ लिया जाता है, जिससे कि हम लोग को समझ में नहीं आ पाता है, हम लोग गलत टिक करके चले जाते हैं। तो देखिए यहाँ पे आपका वीडियो हो गया समाप्त। आप इसको डेली देखिए, आपको daily topic wise motion in straight line पे जितना मैक्सिमम से मैक्सिमम हंड्रेड या टू हंड्रेड या वन हंड्रेड फिफ्टी जितने क्वेश्चन होंगे वो सारे आपको मिलेंगे यहाँ से। सारे इलेवेंथ का Topic wise, ट्वेल्थ का Topic wise सारे क्वेश्चन अब दिए जाएंगे, Mock test भी आएगा, सब चीज़ आएगा। अगर, अगर इस वीडियो, अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस कीजिए, जिससे कि आपको वीडियो अपलोड करने पे सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।